सत्यों आज कानून के एक महतुपूर्ण मुद्दे पर हम आपसे चर्चा करेंगे और वो चर्चा इस प्रकार की है कि आज की तारीक में जब भी पती-पत्नी के बीच कोई विवाद होता है उनकी इगों का आपस में टक्राव होता है तो पत्नी द्वारा पती को धंकी दी ज वो आधी संपत्ती में तुमसे हासिल कर लूँगी और तुम जो इतना भी कमा रहे हो वो आधा पैसा में तुमसे हर महीने ले लूँगी जिसको लेकर कई युवा परिशान होते हैं इन बातों को लेकर कूठते रहते हैं और वकिलों से राय मश्वरा करते हैं और दिमाग म क्या रहेगा मैं अपने माता-पिता को क्या जवाब दूँगा और अपना भविश्य के से निकालूँगा आज इसी मुद्धे पर हम आपसे विश्टत चाचा करें सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि क्या एक पत्नी का पती की संपत्ती में कोई अधिकार है औ एक पत्नी अपने पती की आजी संपत्ती की हकदार हो सकती है यदि हो सकती है तो कब हो सकती है तो इनी चर्चा इनी बातों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे और हमारे यूट्यूब चैनल फेस्बुक पेज़ पर इस तरह की जानकरी बहुत ही शरल सब्दों में दी जात को भाड़तिय कानून में ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं दिया गया है ऐसा कोई भी कानून नहीं है जो कि पत्नी को पती की समपति में अधिकार दिलाए यदि पती के पास खुद की कमाई हुई प्रपर्टी है या फिर अपने बाब दादों से पेतरक संपत्ती प्राप्त होई है तो ऐसे इस्थीती में पत्नी का पत्ती की संपत्ती पर कोई हक नहीं है यदि पत्ती और पत्ती की बीच विवाद होते हैं तो ऐसे विवादों की इस्थीती में पत् पती पर case file करके केवल और केवल maintenance की राशी प्राप्त कर सकती है। अगर दोनों ही पक्षकार आपसी सहमती से तलाक लेखते हैं तो ऐसी अवस्ता में यानि कि one time compensation amount दोनों ही पक्षकार आपस में मिलकर तै करते हैं जो किसी एक द्वारत तै नहीं किया जा सकता। यदि पती देना चाहे तो वह राशी डिसाइड होगी। उसके लिए उसको प्रतिबंदित नहीं किया जा सकता है। अब बात यह है कि इस बात से तो आप समझ गये होंगे कि पती के संपती में पत्नी का कोई अधिकार नहीं है। वह केवल भरन पोशन खर्चा पानी प्राप्त करने की अधिकारी है। और वह भी उन दोनों के बीच में आप सी सेमती से ताय हो जाता है। तो ठीक है वारना यह कोट द्वारा निर्दारन किया जा सकता है। और यह भी किसी वेक्ती की सेलेरी का भीस परसें से लेकर तीस परसेंट के मध्य हो सकता है। अब बात आते हैं कि मान लेजिए कि पती की बिना वस्यत किये अगर मृत्य हो जाती है बिना वस्यत किये। तो ऐसी अवस्ता में भी पत्नी उस संपत्ति के पूर्ण स्वामी नहीं है। हिंदु उत्रादिकार अधीनियम के अंतरगत पत्नी केवल उस संपत्ती में जितने उत्रादिकारी है संतान जैसे दो संताने वो है तो उसके हिसाब से उसका एक अलग पार्ट होगा जो उसे मिलेगा नॉमिनी के रूप में यदि वह कई इंश्वरेंस कंपनी की नॉमिनी है जो पती ने इंश्वरेंस कराया है तो उस नॉमिनी का हक उसे प्राप्त होता है लेकिन उसे उत्रादिकारियों में समान रूप से बाटना पड़ सकता है तो कुल मिलेकर इस वीडियो के माध्यम से हम निकल पंशेशन या शतिपूर्ती या फिर वह बरन पोश्चन की राशी की मांग कर सकती है जो कोड द्वारा उसे दिलाए जा सकता है अब बात यह कि पती या पत्नी के मध्य किसी संपत्ति को क्रे किया गया है और संपत्ति का जो टाइटल है वह दोनों की नाम पर ही है और पैसा दोनों की द्वारा लगाया गया है तो ऐसी अवस्था में उस संपत्ति के संदर्ब में दोनों को मिलकर निर्ने करना है कि उसको विक्रे करके राशी प्राप्ति करनी है या केसे बटवारा करना है यदि संपत्ति पत्नी के नाम पर खरीदी गई है और पैसा यदि प पत्ति द्वारा लगाया गया है तो इस अवस्ता में कानून का साहरा लेना पड़ेगा क्योंकि टाइटल में यदि पत्ति का नाम हा रहा है। भरण पोशन का मुकदमा फाइल कर सकती है। वही पर एक पत्ति अपनी पत्नी के विरुद्ध मैक्जिमम शेक्शन नाइन यानि दामपत्य अधिकारों की प्रुरिस्तापना का डाइवोर्स का केस फाइल कर सकता है। तो इस वीडियो के माध्यम से संपूर्ण जानकरी हमने आपको सनल भासा में देने की कोशिश की है। यदि इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इस प्राकार की अपडेट हमारे इसी यूटूब चैनल और फैस्बुक पेज पर दिये जाते रहते हैं।